मुल रूप से वॉलेंटेरिंग या स्वैम सेवा का मतलब है इच्छुक होना या दूसरे शब्दों में जीवन के लिए पूरी तरह से हां बरना जादातर इंसान सुविधा जनक होने पर हां और सुविधा जनक ना होने पर ना होते हैं हां अगर कुछ मिल रहा है ना अगर उन्हें कुछ नहीं मिल रहा है एक वॉलेंटेर का मतलब है कि उसने बस एक चीज छोड़ दी है जो कि एक बड़ी महत्वपून चीज है उसने बस ये एक हिसाब छोड़ दिया है कि मुझे क्या मिलेगा अगर कोई इनसान इस एक गनित को छोड़ दे कि इससे मुझे क्या मिलेगा अगर उसने इससे छोड़ दिया तो अचानक से वो एक अजूबा बन जाता है ये एक ऐसी चीज है जिसे मैं लोगों को लगातार दिखा रहा हूँ कि हमारे वॉलेंटियर क्या कर सकते हैं अगर आप प्रोजेक्ट ग्रीन हैंड्स या ग्रामीन कायकलब कारिक्रमों को देखें और लगभग हर चीज जो यहां की गई है उधारन के लिए ध्यानिलिंग की गोल छट सिर्फ आपको बताने के लिए कि इसमें क्या लगता है मंदिर की छट इस तरह से बनी है कि उसमें कोई सीमेंट नहीं है कोई स्टील नहीं है कोई कॉंक्रीट नहीं है सरल तकनिक यह है कि सारी की सारी इंटें एक साथ गिरने के कोशिश कर रही है इसलिए वो नहीं गिर सकती ये ऐसा है मानिए सब लोग एक साथ दर्वाजे से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं और वो नहीं निकल सकते जब तक कि कोई पीछे हटने का सिष्टा चार नहीं दिखाता तभी वो जा पाएंगे पर इंटों में वो सिष्टा चार नहीं होता तो वो सब एक साथ नीचे आने के कोशिश कर रहे हैं और नहीं आ सकती तो इसे बनने के लिए एक लाक असी हजार इंटे लगी ये एक लाक असी हजार इंटे हैं उन में से हर एक को हमारे स्वयम सेवकों ने एक एक मिलिमीटर तक नहापा था अगर कोई थोड़ अला परवाह होता और जितना होना चाहिए कोई उससे दो मिलिमीटर आगे इंट को रख देता तो ये पूरी चीज नीचे गिर सकती थी तो मैंने बैट कर उनसे बात की और उनसे कहा देखे इसका मतब ये है मैं ये आपके हादों में सौंप रहा हूँ आपने अपने जीवन में कभी इंट के साथ काम नहीं किया पर आपको इस तरह से नापना है और आदमी और तें बच्चे दिन रात बैट कर नापते गए नापते गए नापते गए और उन्होंने इंटों को रख दिया और जब उन्हें इसे रखना है तो रखते समय जल्दी जल्दी करना है ताकि ये नीचे ना आ जाया एक बार में आपको एक चकर पूरा करना होता है और आज आप इसे देख रहे हैं मैं बस एक उदाहरण की तोर पर आपको बता रहा हूँ, इस तरह की बहुत सारी चीज़े की गई हैं, तो वो क्या है जो उनको प्रेरित करता है? देखें, जोश और जुनून से परे कुछ है, प्रेरणा से परे भी कुछ है, लाब से परे भी कुछ है, जो कि एक इनसान के लिए बहुत महत्वपून होता है, जिसको आमतोर पर जादातर इनसान कभी नहीं खोचते। उनका पूरा जीवन, फाइदे और उम्मीदों, उसके लिए कुछ जुनून और कुछ तीवरता तक रह जाता है, पर वॉलेंटियर एक तीवर जीवन जीते हैं, इस हॉल में आमतोर पर हम वहां से काम करते हैं, हमारा ओडियो सिस्टम कहीं और है, और अचाना कुनों ने य पूरी चीज यहां सेट अप कर दिये, यह हमें कुछ परिशानी दे रही है, यह तो जानते हैं, हम लोग एक्सपर्ट नहीं है, तो रात भर लोग काम कर रहे हैं, और दिन में भी वह काम कर रहे हैं, वो सोते कब हैं, वो नहीं सोते हैं, यह मेरा अनुभाव है, मैं ऐसा हम 20-22 घंटे लगा रहता हूं, हफते के सातो दिन, क्योंकि काम चल रहा है, अमेरिका में काम चल रहा है, दुनिया के हर हिस्से में, जो अलग-अलग टाइम जोन में हैं, सुबह के दो बजे अगर मैं अपना फोन उठाऊं, और कोई भी स्वामी या कोई और फोन उठाए, तो मैंने कभी भी एक बार भी सुस्तावाज नहीं सुनी है, क्या सद्गुरू, नहीं, सद्गुरू, चाहे रात हो, दिन हो, कोई भी समय हो, ये सबसे बड़ा वर्दान है, कि आप लगातार ऐसे लोगों के बीच में रहते हैं, जो तीवर हैं, जो केंद्रित हैं, और जो कुछ भी किये जाने की जरूरत है, उसके लिए खुद को समर्पित करने के लिए तयार हैं, ये सबसे बड़ा सुख है, जो एक इनसान को मिल सकता है, और सुभागे से ये हमारे पास है, जो करने को मिल सकता हैं, ठक इनसे को मिल सकता हैं, झाल कि को मिल सकता हैं, और सकता हैं, आयो कि अनसाने की जरूरर में सकता थाच defंसरण कांसरा लेए, और सुआ में таким क yönजरें लिदो क बादाने कर लिएक 57.